Cervical cancer महिलाओं में ब्रेस्ट cancer के बाद होने वाला दूसरा सबसे कॉमन और खतरनाक cancer है। भारत में दुनिया भर में साल 2018 में 60,000 से ज्यादा मौतें और 96,000 से ज्यादा नए मामले cervical cancer के सामने आए, जो cervical cancer से होने वाली मौतों का लगभग एक चौथाई हिस्सा है। महिलाओं में यूट्रस के नीचे सर्विक्स होता है। जब सर्विक्स की सेल्स एबनॉर्मल तरीके से बढ़ने लगती है तो उससे cervical cancer होता है। ये हर उम्र की महिलाओं में होने का खतरा होता है। कई बार छोटी उम्र में ही ज्यादा बार रिलेशन बनाने से भी cervical cancer होने का खतरा बढ़ जाता है। इसलिए इसके लक्षणों को पहचान कर आगे इलाज जल्दी शुरू करा दिया जाए तो बचने के चांसेस काफी हद तक बढ़ जाते हैं। इसलिए आज की इस video में मैं प्रीति यादव आपको बताऊंगी कि cervical cancer के लक्षण क्या होते हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि cervical cancer क्या होता है। सर्विक्स यूट्रस का ही हिस्सा है जिसकी जांच प्राइवेट पार्ट से की जाती है, जिसमें आपका एक सर्विक्स एक खास तरह की मसल से घिरा होता है और ये कोशिकाओं की एक पतली स्किन से ढका हुआ होता है और इसी पतली स्किन की कोशिकाओं में ही cervical cancer विकसित होता है। ये cancer सबसे पहले प्री कैंसरस सेल्स में विकसित होता है, फिर 10 साल बाद ये प्री cancer सेल्स असल cancer कोशिकाओं में बदल जाती हैं। फिर ये cancer कोशिकाएं ही आपकी सर्विक्स की मसल्स, आसपास के टिश्यूज और शरीर के बाकी अंगों में फैल जाती है, जिसमें एचपीवी यानी human papilloma virus cervical cancer का सबसे बड़ा एक कारण होता है। अभी तक हमने ये जाना है कि cervical cancer होता क्या है। अब हम ये जानते हैं कि इसके रीजंस क्या होते हैं। cervical cancer उन महिलाओं में ज़्यादा देखा जाता है जो कम उम्र में रिलेशन बनाना स्टार्ट कर देती हैं और अगर वो एक से ज़्यादा साथियों के साथ रिलेशन बनाती हैं और रिलेशन बनाने के लिए बहुत एक्टिव होती हैं, इसलिए इस इन्फेक्शन को एसटीडी यानी कि सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज भी कहते हैं। साथ ही गर्भ निरोधक गोलियों के ज़्यादा इस्तेमाल से भी ये बीमारी हो सकती है। कई बार ये बीमारी जेनेटिक कारणों की वजह से भी होती है और कई बार अल्कोहल और सिगरेट का इस्तेमाल करना भी इसका एक बड़ा रीज़न हो सकता है। इसलिए महिलाओं को इसे लेकर जागरूक होना होगा, क्योंकि इस बीमारी का इलाज है। इसके लिए सरकार की ओर से भी कैंपेन चलाए जाते हैं। इसलिए अगर महिलाओं में इस cancer के लक्षण दिखते भी हैं तो वे इसे नॉर्मल इन्फेक्शन समझकर दवाएं ले लेती हैं और जब सिचुएशन गंभीर हो जाती है तो फिर हॉस्पिटल आती है। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर cervical cancer से रिलेटेड कोई भी लक्षण आपको दिखाई दे रहे हैं तो आपको तुरंत की तुरंत जांच करानी चाहिए। समय पर टेस्ट कराने से शुरुआती स्टेज में ही इलाज आसानी से किया जा सकता है। इसे पहचानने के लिए डॉक्टर पैप टेस्ट करते हैं। अभी तक हमने ये जाना है कि cervical cancer के कारण क्या होते हैं। अब हम बात करेंगे कि cervical cancer के लक्षण क्या होते हैं। लेकिन इसमें सबसे जरूरी बात है कि वो अपनी सेहत का ध्यान रखें। अगर आपको किसी भी समय अपने डाइजेशन सिस्टम में चेंजेस नजर आ रहे हैं, या फिर आपको काली काली पॉटी हो रही है, या पीरियड्स के अलावा भी आपको ब्लड आ रहा है, या फिर रिलेशन बनाते टाइम आपको ब्लीडिंग हो रही है, बिना वजह ही आपका वजन कम हो रहा है। इसके अलावा टॉयलेट में रुकावट आपको फील होती है, आपको वाइट डिस्चार्ज में बदबूदार सफ़ेद पानी आ रहा है, तो ये सारे जो लक्षण होते हैं वो cervical cancer के शुरुआती लक्षण हो सकते हैं। इस सिचुएशन में आपको तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। इसके अलावा पेल्विक मसल्स में दर्द होना भी एक संकेत है कि आपके शरीर में इंटरनल चेंजेस हो रहे हैं। हालांकि पेल्विक में दर्द होना कई सारी परेशानियों के लिए भी संकेत हो सकता है, इसलिए अगर आपको बगैर किसी कारण के लगातार थोड़ी-थोड़ी देर में बाथरूम जाना पड़ रहा है तो आपको इस बारे में ध्यान देने की जरूरत है। ये cervical cancer का लक्षण हो सकता है। आज भी हर आठ मिनट में एक महिला की मौत सिर्फ cervical cancer से ही होती है, इसलिए महिलाओं को हर तीन से छह महीने में जांच कराते रहना चाहिए। और cervical cancer से बचने के लिए वैक्सीन्स भी उपलब्ध हैं। नौ से अठारह साल की लड़कियां इस cancer से बचाव के लिए एचपीवी वैक्सीन लगवा सकती हैं। तीस साल की उम्र के बाद रोजाना साल में एक बार पैप जांच जरूर करवा लेनी चाहिए। इसके लिए महिलाएं अपनी जांच कराएं और लड़कियां समय पर एचपीवी वैक्सीन लगवा लें। इस cancer से आसानी से बचाव किया जा सकता है। इसके अलावा अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप डॉक्टर के पास तुरंत के तुरंत जाएं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। के पास कोई भी सवाल है तो आप हमसे ज़रूर पूछें। हम वीडियो लाइव होने के एक घंटे के अंदर आए सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।